तो चलिए इस question को देखते हैं यहाँ पे आपको ये method of substitution का question है लेकिन इसको पहले आप हम method of substitution से नहीं करेंगे direct करेंगे ना direct standard form से करेंगे उसके लिए देखिए थोड़ा सा हम इसे arrange करते हैं 1 plus 2x square की power 1 by 2 इसका radical का exponential form हो गया और ये x dx हो गया आप सोची अगर ये fx है तो इसका derivative क्या आएगा इसका d by dx 1 का 0 हो जाएगा और 2x square का 4x आएगा यहाँ पे ये f dash होता f dash x होता मगर ये 4 होता 2 तो कोई बात नहीं है हम लोग adjust कर लेते हैं force multiply और divide ये कौन सी form हो गई fx की power n और f dash x और उसका answer क्या होता था fx की power n plus 1 upon n plus 1 तो apply कर देते हैं 1 by 4 1 plus 2x square की power 1 by 2 plus 1 upon 1 by 2 plus 1 plus c हो गया इसको solve कर लीजे तो ये 3 by 2 हो जाएगा यहाँ भी 3 by 2 हो जाएगा तो 3 नीचे 2 उपर 2 2 जा 4 और ये 2 3 मल लाई हो जाएगे 6 हो जाएगे तो यहाँ पर हम लोग 1 by 6 लिख लेते हैं तो ये तो answer हो गया आपका direct तरीके से है ना